दियर फ्रेंट्स आज का हमारा टॉपिक है सासो की खाथ या मस्टर्ड केक फर्टलाइजर यह हमारी प्लांट्स की ग्रोध के लिए किस तरह एफेक्टिव होती है आज का हमारा यही टॉपिक है फ्रेंट्स जब किसी प्लांट्स में आपके फ्रूटिंग या फ्लॉरिंग ना हो रही हो तो आप इस खाथ कर इस्तिमाल करके उसके ताकत को बढ़ा सकते हैं और इसके अंदर धेरों फल और फूल पा सकते हैं जहां पर फ्रेंट्स सरसो का तेल निकाला जाता है वहां पर एक तरफ तो सरसो का तेल निकलता है और दूसरी तरफ जो मैटेरियल बचता है उसकी का जो जो बचता है वो उसे खली खल कहते हैं यही मस्टर्ट केक फर्टलाइजर होता है और यह बिल्कुल भी वेकार नहीं होता है बलकि यह बहुत ज्यादा ताकतवर खाद होती है हमारी प्लांट्स के लिए और इसके अंदर फ्रेंट्स एंपिके पाया जाता है यानि के नाइट प्लांट्स के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होते हैं और जैसे के फाइबर मैगनेशन वगारा इसके इसमाल से नसीफ इस पे फ्लोडिंग होती है फ्लोटिंग बहुत होती है बलकि इसमें कीड़े चूंटिया वगारा भी नहीं लगते हैं यह खाद फ्रेंस फूल फल सबजीयों वाले पादे में इस्तमाल की जाती है तो फथेंसस को हम सूखे हुई भी इसमाल कर सकते हैं इसका पॉडर बनाके और अगर मतलब जब हमारी प्लांट्स के पॉड गीले होते हैं नमी पाइजा है तो उसके अंदर इसका पॉडर बनाकर इसमाल कर लिया जाता है और दिन तक 100 g खाथ को फीगओ के रखते हैं पानी में और इसको बीच बीच में हिलाते हैं जैसे कि मैंने भीओ के रख्खा हुआ है और 100 g और सो फीर 2 l각 पानी में हम मिला लेंगे 2 lekt पानी में मिलाकर पॉदों के गंपली में बाव सकते हैं और आप इसके अस्टार्ट बहुत ज्यादे देखेंगे कि बहुत जल्दी इसके अंदर फ्रूटिंग और फ्लारिंग स्टार्ट हो गई है आपके प्लांट में तो इसके लिए गमला सूखा होने चाहिए इसके मिट्टी सूखी होई होनी चाहिए मेरा ये देखे मैंने तो इसे के लिए मैंने यह खाद बनाई है तो 200 ग्राम अगर आपने 100 ग्राम लिया है तो इसको दो लिटर पानी मिला देंगे मिक्स करके दालेंगे तो इसके लिए मिट्टी सूखी हुई होनी चाहिए यह दिखे मैंने पानी यह लिया हुआ है इसके अंदर यह मिक्स कर देंगे और जब इसको भीगा आएं फ्रेंट्स तो वीच वीच में हिलाते रहें और 24 और से लेके 48 और तक इसका भीगा रहना ज़रूरी है बस इससे ज किसी भी आपके पास जो भी चीज है उससे खुर्पी से चुरी से या चम्मेश से अब इसके अंदर इसको फिर डाल दें अब यही फर्टलाइजर मेरी और भी ब्लांट्स में और भी पॉट्स में कामा जाएगी तो यह डाल दिया है मैंने तो यह थी आज की हमारी वीडियो और भी मीचे की प्लांट्स में मैं इसको डाल दूंगे आपको अगर वीडियो पसंद आई हो फ्रेंट्स तो इसको ला बाइ फिर मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो के साथ